नमस्कार मित्रों, मैं Gaurav Sir अपने इस New Concept Study Center के माध्यम से आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। मैंने अपना यह चैनल आप सभी की स्टडी के लिए बनाया है और इस चैनल में आप TET, CTET, super TET, DSSB और भारत की सभी Teaching Exam से रिलेटेड सभी विषय की वीडियो प्राप्त करते हैं। इस लॉकडाउन में, इस संकट भरे दौर में अभी हमारे पास टीचरों की उपलब्धता इतनी नहीं है। जैसे जैसे टीचरों की उपलब्धता बढ़ेगी, आप सभी को सभी विषयों के वीडियो प्राप्त होना शुरू हो जाएंगे। मैं आपको आज मनोविज्ञान पढ़ाने के लिए यहाँ उपस्थित हूँ। मनोविज्ञान में इससे पहले मैंने अधिगम की एक श्रृंखला प्रारंभ की है और अधिगम की उस श्रृंखला में मैंने आपको थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर इन तीन सिद्धांतों से रूबरू कराया है और विगत कई साल के क्वेश्चन आंसर जो कि पूछे जा सकते हैं या पूछे जाते हैं अक्सर बार-बार, उनको लेकर भी मैंने अपना वीडियो, अ, कई सारे वीडियो बनाए हैं। आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो आज मैं आपके लिए एक बिल्कुल नया सिद्धांत, बिल्कुल, अ, बहुत ही इम्पोर्टेंट सिद्धांत जो कि हर साल इससे भी क्वेश्चंस बनते हैं। जब भी हम अधिगम की बात करेंगे हम इस सिद्धांत को छोड़ नहीं सकते। यह सिद्धांत भी उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि पीछे के तीनों सिद्धांत थे। इसके साथ-साथ जो लोग बीएड या बीटीसी करते हैं उनके लिए ये मेरा वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। तो मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसे लगा और आप और क्या मुझसे पढ़ना चाहते हैं। मैं एक एक करके सभी थ्योरीज को आपके सामने लाऊंगा और आपके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करूंगा। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए हम अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले हम जान लेते हैं कि, अ, इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। आइए हम लोग जानते हैं। देखिए, ये है सूझ का सिद्धांत या इनसाइट थ्योरी, इसको अंतर्दृष्टि का सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, अब इसके प्रतिपादक कौन है? देखिए, ये जो सिद्धांत है ये गेस्टाल्टवादियों की देन है। अभी तक आपने जो सिद्धांत तीनों पढ़े वो व्यवहारवादी सिद्धांत थे। ध्यान रखिएगा मित्रों, उनको व्यवहारवादी सिद्धांत कहा जाता है और व्यवहारवाद के जनक वॉटसन को माना जाता है। ठीक है, ये जो सिद्धांत है सूझ का सिद्धांत या इनसाइट थ्योरी या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, इनके जो प्रतिपादक हैं या इस ये जो मनोवैज्ञानिक संप्रदाय है इसको गेस्टाल्टवाद कहा जाता है। गेस्टाल्टवाद जर्मनी का एक शब्द है, मैं अभी आगे उसकी चर्चा करूंगा। तो आइए हम देखते हैं गेस्टाल्टवाद के प्रति, गेस्टाल्टवाद के प्रतिपादक। देखिए, गेस्टाल्टवाद के प्रतिपादक पूछा है तो वर्दीमर।
वर्दीमर ने सन 1911 में गेस्टाल्टवाद नामक संप्रदाय जर्मनी में स्टार्ट किया था। देखिए यहाँ पर बच्चे गलती कर जाते हैं, कभी-कभी उनसे गेस्टाल्टवाद पूछता है तो वो कोहलर को लगा देते हैं, लेकिन कोहलर गेस्टाल्टवाद के जन्मदाता नहीं है मित्रों। जैसे कि व्यवहारवाद के जन्मदाता वॉटसन है, उसी तरीके से गेस्टाल्टवाद के जो जन्मदाता है वो कौन है? वर्दीमर है। 1911 में जर्मनी में इन्होंने गेस्टाल्टवाद नामक संप्रदाय को शुरू किया और गेस्टाल्टवाद में गेस्टाल्टवाद में जो सूझ का सिद्धांत है इसको किसने दिया? देखिए प्रयोगकर्ता, इसको किसने दिया? कोहलर ने दिया। तो जो सिद्धांत है वो कोहलर ने दिया, लेकिन जो गेस्टाल्टवाद है उसके प्रतिपादक कौन है? उसके प्रतिपादक वर्दीमर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद इनके कुछ सहयोगी थे, यानी कि इस गेस्टाल्टवाद में कई सारे मनोवैज्ञानिकों ने अपना अपना सहयोग, सहयोग दिया है। तो उसमें उन्होंने कोफा, लेविन, कोहलर, वर्दीमर, कई सारे साइंटिस्ट का नाम आता है, कई सारे मनोवैज्ञानिकों का नाम आता है, सॉरी। तो इनके सहयोगियों में कोफा, लेविन, कोहलर, कई सारे मनोवैज्ञानिक थे। अब ये जो सिद्धांत है आपका सूझ का सिद्धांत, इसको कोहलर ने दिया, पर इसको जब कोहलर ने ये सिद्धांत प्रतिपादित किया तो बहुत ही कम लोगों तक इसकी पहुंच थी, ज़्यादा इसकी ख्याति नहीं हो पाई थी। इसको ख्याति कब मिली, इसको प्रसिद्धि कब मिली? इसको प्रसिद्धि मिली 1920 में। 1920 में थ्योरी ऑफ गेस्टाल्ट, ये थ्योरी ऑफ गेस्टाल्ट जो पुस्तक है, ये पुस्तक का नाम है थ्योरी ऑफ गेस्टाल्ट, इसको लिखा है कोफा ने। ये कोफा की एक पुस्तक है थ्योरी ऑफ गेस्टाल्ट, जिसमें उन्होंने सूझ के सिद्धांत का वर्णन किया है और वहीं से इस सिद्धांत को प्रसिद्धि मिलना प्रारंभ हुई है। तो ये याद रखिएगा, ये किताबों में नहीं मिलता। थ्योरी ऑफ गेस्टाल्ट किसकी पुस्तक है मित्रों? तो थ्योरी ऑफ गेस्टाल्ट कोफा की पुस्तक है, ध्यान रखिएगा, 1920 में आई थी। अब कोहलर की हम बात कर रहे हैं क्योंकि हम सूझ के सिद्धांत की बात कर रहे हैं, इनसाइट थ्योरी की बात कर रहे हैं, तो इनसाइट थ्योरी जो है वो कोहलर द्वारा दी गई थी। तो कोहलर ने किस पर अपना प्रयोग किया? तो कोहलर ने अपना प्रयोग किया वनमानुष पर, जिसका क्या नाम था? सुल्तान, यानी कि सुल्तान नामक वनमानुष पर कोहलर साहब ने अपना प्रयोग किया। कहीं कहीं चिंपैंजी भी लिखा होता है, तो चाहे वनमानुष कहिए या चिंपैंजी, तो सुल्तान उसका नाम था। कई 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 बार परीक्षाओं में पूछा है कि कोहलर ने अपना प्रयोग किस पर किया या उसका क्या नाम था, तो वनमानुष था वो, उसका नाम था सुल्तान। अब इस सिद्धांत के और कितने नाम हैं ये भी हम जान लेते हैं। कई सारे नामों से देखिए, जब आप इंग्लिश में अपने पेपर को सॉल्व करते हैं तो वहाँ तो ये इनसाइट थ्योरी ही रहेगा, ठीक है, या गेस्टाल्ट थ्योरी भी हो सकता है या इनसाइट थ्योरी, ये दो नाम हो सकते हैं। लेकिन जब आप हिंदी में पेपर अटेम्प्ट करते हैं तो कई सारे नाम आएंगे, जैसे कि गेस्टाल्टवाद, समग्रवाद, पूर्णाकार सिद्धांत, पूर्ण से अंश की ओर सिद्धांत, सूझ का सिद्धांत, गेस्टाल्टवाद का सिद्धांत, कई सारे नामों से इसको जाना जाता है। तो सारे नाम याद रखिएगा, गेस्टाल्टवाद का सिद्धांत, समग्रवाद का सिद्धांत, पूर्णाकार का सिद्धांत या पूर्ण से अंश की ओर का सिद्धांत या इनसाइट थ्योरी या सूझ का सिद्धांत, जो आज हम लोग पढ़ रहे हैं। देखिए इसमें बेसिकली कहते क्या हैं ये लोग, जो गेस्टाल्टवाद संप्रदाय है ये व्यवहारवाद संप्रदाय के विरोध में बना, यानी कि व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक ये मानते थे कि जो सीखना है वो उद्दीपक और अनुक्रिया के बीच का संबंध है। आपने उन सभी सिद्धांतों में कहीं ना कहीं उद्दीपक और अनुक्रिया की चर्चा सुनी होगी, लेकिन ये ऐसा नहीं मानते। ये ये मानते हैं, ये ये कहते हैं कि सिर्फ उद्दीपक और अनुक्रिया के बीच जो बंध बनता है या जो उसका रिलेशन होता है उसी को सीखना नहीं कहते, बल्कि सीखना वह है प्राणी जब प्राणी के सामने जब कोई भी परिस्थिति आती है तो प्राणी उस परिस्थिति में व्याप्त सभी उद्दीपकों के साथ अंतःक्रिया करता है और उस अंतःक्रिया को करने के बाद यह डिसाइड होता है कि प्राणी कौन सी अनुक्रिया देगा। अर्थात किसी भी परिस्थिति में जब मनुष्य अंतःक्रिया करेगा, अंतःक्रिया का क्या परिणाम होगा यह डिसाइड करेगा कि हमको कौन सी अनुक्रिया करनी है। इस ये ये मानते हैं गेस्टाल्टवादी, ठीक है। तो जो सीखना है वो विभिन्न परिस्थितियों में मनुष्य कैसी अंतःक्रिया करता है उसके बीच का संबंध होता है। अब इसे हम और विस्तृत रूप से समझेंगे इस सूझ के सिद्धांत में। देखिए सूझ के सिद्धांत में जो जो इस संप्रदाय के जो मनोवैज्ञानिक हैं वो ऐसा मानते हैं कि मनुष्य के सामने जब समस्या आती है तो मनुष्य उस समस्या को एक संपूर्ण रूप से देखता है, एक उसको पूरी तरीके से देखता है। तो जब उसको समस्या के अंदर मनुष्य होता है या उस समस्या के समस्या से घिरा होता है तो पूरी तरीके से उस समस्या को देखता है और उस समस्या के एक एक उद्दीपक से अंतःक्रिया करता है। इसके बाद अचानक उसकी बुद्धि में एक समझ पैदा होती है कि कैसे मुझे इस समस्या से बाहर निकलना है। तो यहाँ क्या है, यहाँ हम बात कर रहे हैं इंटेलिजेंस की, बुद्धि की, संज्ञानात्मक विशेषताओं की, है ना। तो मनुष्य जब किसी समस्या में होता है तो उसकी बुद्धि से एक अचानक सा एक आइडिया, निकलता है कि ये मैं इस समस्या से कैसे बाहर निकलूंगा। इसी को उन्होंने सूझ कहा है, इसी को इन्होंने इंसाइट कहा है कि जब हम किसी समस्या में होते हैं, उस समस्या का समाधान हम जब खोजते हैं, हमारे दिमाग में कुछ उसका कुछ समाधान आता है, तो वह अचानक से हम उस समस्या के समाधान पर पहुंचते हैं, उसी को इन्होंने सूझ कहा है। तो यहाँ ध्यान रखिएगा कि सूझ क्या होता है, यानी कि सूझबूझ, यानी कि समझ, यानी कि किसी भी समस्या को समाधान करने के लिए जो हमारे अंदर समझ होती है उसको हम सूझ कहते हैं। ठीक है, अब इनके इस सिद्धांत में, अपने सिद्धांत को इन्होंने प्रूव करने के लिए क्या किया। देखिए, जो एक बात और याद रखिएगा यहाँ कि ये जो गेस्टाल्ट है, गेस्टाल्ट इसका इंग्लिश में भी कोई बहुत ज़्यादा, इसको इंग्लिश में भी गेस्टाल्ट ही कहते हैं। गेस्टाल्ट एक्चुअली जर्मनी भाषा का शब्द है और गेस्टाल्ट का मतलब होता है पूर्ण आकार, समग्र या समस्त विशेषताएं। ठीक है, तो जब प्राणी के सामने कोई समस्या आती है तो वह उस समस्या की समग्र विशेषताओं को ध्यान से देखता है और देखने के बाद उसकी बुद्धि में एक सूझ उत्पन्न होती है, एक समझ उत्पन्न होती है, एक आइडिया उत्पन्न होता है, जिससे यह पता चलता है कि इस समस्या का समाधान कैसे करना है। तो इसी को सीखना कहते हैं। ठीक है, जैसे वहाँ बताया गया कि उद्दीपक और अनुक्रिया के बीच जो बॉन्ड बनता है वो सीखना है, ये नहीं, इसमें इनको, इसमें इन्होंने इस चीज़ का खंडन किया है। ठीक है, अब हम इसके सिद्धांत को समझते हैं। इसके सिद्धांत को समझने के लिए इसके प्रयोग को समझते हैं कि इसके प्रयोग में इन्होंने क्या दिया। देखिए, कई सारे प्रयोग हैं इनके। उसी सुल्तान नामक बंदर पर इन्होंने कई सारे प्रयोग किए। मैं यहाँ पर ब्लैक बोर्ड पर सारे मैं बना नहीं सकता, मैंने ये एक प्रयोग बनाया हुआ है, इसी से मैं आपको समझाऊंगा कि कोहलर महोदय क्या प्रयोग करना चाहते हैं और इनके आगे और क्या-क्या प्रयोग हैं। देखिए, ये एक सुल्तान नामक चिंपैंजी है। अब ये एक इन्होंने क्या किया, एक ये पिंजरा लिया, पिंजड़े में सुल्तान नामक चिंपैंजी को बंद कर दिया और ये चिंपैंजी था भूखा। ठीक है, यहाँ पर चिंपैंजी का सबसे फेवरेट फूड होता है केला। यहाँ पर उन्होंने केले के, आ, केले को लटका दिया। अब यहाँ पर रखा है एक बॉक्स, ये देखिए बॉक्स दिख रहा है दूसरे वाले में, यहाँ पर रखा है एक बॉक्स, ये है केला, ये है चिंपैंजी, इस ये है भूखा, और इसको इन्होंने यहाँ पर बंद कर दिया। अब उसको भूख लगी, उसने देखा कि केला ऊपर छत पर लटक रहा है, तो पहले उसने पूरी परिस्थिति को देखकर केला प्राप्त करने की कोशिश की, लेकिन ऊंचाई ज़्यादा होने की वजह से वो केला प्राप्त नहीं कर पाया। देखिए, ये केला प्राप्त नहीं कर पाया, कोशिश करेगा, उछल कूद मचाएगा, लेकिन यहाँ तक पहुँच नहीं पाएगा क्योंकि कोहलर साहब ने ऐसा अरेंजमेंट किया है। इसके बाद अचानक से उसके दिमाग में एक आइडिया आया एक सूझ आई, एक समझ आई कि क्यों ना मैं इस डिब्बे को यहाँ पर रखूं और डिब्बे से रखने के बाद उस पर चढ़कर ये केला प्राप्त कर लूं। तो थोड़ी देर बाद जब वो समझ, समस्त समस्या को उसने ध्यान से देखा, उसके सभी उद्दीपकों के साथ अंतःक्रिया की, तो उसको ये सब पता चला कि इस बॉक्स को यहाँ पर रखने से मैं इसके ऊपर चढ़ूंगा और ये मुझे केला आसानी से मिल जाएगा। थोड़ी देर बाद उसने ऐसा ही किया। दूसरे प्रयोग में इसको थोड़ा सा और कठिन कर दिया गया। अब इस केले की ऊंचाई और बढ़ा दी गई, जो कि इस बॉक्स में खड़े होने पर भी नहीं मिली थी। और यहाँ दो तीन बॉक्स और रख दिए गए, यहाँ दो तीन बॉक्स और रख दिए गए, फिर इसको बंद कर दिया गया। अब चिंपैंजी ने फिर पूरी समस्या को एक समग्र रूप से देखा। देखने के बाद उसने इस बॉक्स पे ये और बॉक्स रखे और बॉक्स रखने के बाद केले को प्राप्त कर लिया। तो इस जो सिद्धांत से कोहलर महोदय ये कहना चाहते हैं कि जब भी मनुष्य के सामने कोई समस्या आती है, वह उस समस्या के समाधान के लिए उस समस्या के समग्र रूप का अध्ययन करता है और समस्या के समग्र रूप के अध्ययन करने के बाद उसके दिमाग में, उसकी बुद्धि में एक सूझ, एक समझ, एक आइडिया क्रिएट होता है और वह उस समस्या का समाधान कर लेता है या समाधान करना सीख जाता है। इसी को उन्होंने सीखना कहा है। अब देखिए, यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये नोट करके मैंने लिखी है, इसको ध्यान रखिएगा। सूझ को गेस्टाल्टवाद प्रचलन में आहा अनुभव या आहा एक्सपीरियंस, यानी जो सूझ है इसको गेस्टाल्टवाद में आह अनुभव या आहा एक्सपीरियंस कहते हैं। तो अगर कहीं आह एक्सपीरियंसेस भी लिखा हो तो उसका मतलब होता है सूझ। अब देखिए, बहुत देर से मैं सूझ सूझ की बात कर रहा हूं, तो सूझ क्या होती है? तो सूझ क्या होती है या सीखना क्या होता है? देखिए, पुरानी सूझ में मॉडिफिकेशन करना या नई सूझ को एडॉप्ट करना, इसी को उन्होंने सीखना कहा है। जब मनुष्य कोई भी समस्या का समाधान करता है तो उसके अंदर एक सूझ उत्पन्न होती है, वो सूझ एकदम नवीन होती है, वो समझ एकदम नवीन होती है, उसी को उन्होंने सीखना कहा है। तो नई सूझ को डेवलप करना और पुरानी सूझ में मॉडिफिकेशन करना ही सीखना कहलाता है। और सूझ का मतलब होता है एक आइडिया जो हमें किसी भी समस्या के समाधान में हेल्प करता है। ठीक है, तो ये इनका सिद्धांत है, यानी कि जो जो सीखना है वो उद्दीपक और अनुक्रिया का परिणाम नहीं है, बल्कि उसके लिए सूझ आवश्यक है। इसीलिए इनके सिद्धांत को संज्ञानात्मक अधिगम के सिद्धांतों की श्रेणी में भी रखा जाता है। संज्ञान का मतलब होता है ज्ञान की उच्चतम सीमा तक विकास, जिसमें हम बुद्धि की बात करते हैं, संज्ञानात्मक विशेषताओं की बात करते हैं, उसी में इनके इस सिद्धांत को रखा जाता है।
अब इसका शिक्षा में क्या प्रयोग है, देखिए ये ध्यान रखिएगा कि आह एक्सपीरियंस सूझ को कहते हैं जर्मनी भाषा में, या गेस्टाल्टवादी प्रचलन में आह अनुभव कहते हैं। ये भी हो सकता है आपके किताबों में ना मिले। अब मैं आपको बता रहा हूं कि इसमें इसके सिद्धांत का क्या महत्व है, शैक्षिक रूप से ये कितना उपयोगी है। तो देखिए, समस्या का पूर्ण रूप से प्रस्तुतिकरण, इसमें समस्या को छोटे-छोटे भागों में बांटकर नहीं दिया जाता, बल्कि बच्चे के सामने पूरी समस्या लाकर रख दी जाती है। बच्चा उस समस्या का अवलोकन करता है और अवलोकन करने के बाद अपनी ही बुद्धि से उस समस्या के समाधान करने का प्रयास करता है। तो यानी बच्चों के सामने समस्या को पूर्ण रूप से प्रस्तुत किया जाता है इस सिद्धांत के माध्यम से। इसके बाद कठिन विषयों के लिए उपयोगी है ये, ठीक है। कठिन विषयों में पहले कठिन से सरल की ओर चलते हैं, तो पहले हम बालक को समस्या से रूबरू कराते हैं, इसके बाद उसके समाधान पर बात की जाती है। इसके बाद यह रचनात्मक कार्यों या क्रिएटिव वर्क्स के लिए ये उपयोगी है। जितने भी रचनात्मक कार्य हैं जो नए सिद्धांतों का प्रतिपादन करते हैं या नए तरीके से किसी भी समस्या का समाधान करते हैं, वो इसी सिद्धांत को फॉलो करते हैं। इसके बाद स्वयं खोज कर सीखना, जब बालक के सामने आप समस्या डाल देते हो तो बालक एक खोजी के रूप में काम करता है, वो स्वयं से उस समस्या को समाधान करने का प्रयास करेगा या करता है। तो इस सिद्धांत में स्वयं खोज करके सीखना भी इंक्लूड है। तो ये मेरा सिद्धांत है, सूझ का सिद्धांत या इनसाइट थ्योरी। अगर आपने इस सिद्धांत को ध्यान से पढ़ा है तो मेरा, आ, मेरी गारंटी है कि इससे ज़्यादा बाहर कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा। वैसे भी मैं क्वेश्चनों की भी श्रृंखला लेकर बीच-बीच में आता रहता हूं, तो अब जब भी मैं अधिगम के रिलेटेड क्वेश्चन बनाऊंगा तो उसमें इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन रहेंगे। लेकिन आपका कोई भी टॉपिक छूटे ना या कुछ भी मुख्य बिंदु छूटे ना, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके प्लीज़ बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा, मेरा ये प्रयास आपको कैसा लगता है, और ज़्यादा से ज़्यादा इसे आगे बढ़ाने में मेरी मदद करिए। धन्यवाद मित्रों।